श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय महाकाल। कैसे हो आप सब दोस्तों? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और इस श्रावण के पवित्र महीने में भोले बाबा की पूजा पाठ करने में व्यस्त होंगे। तो जैसा कि आप सभी को पता है दोस्तों, कल है दस जुलाई दिन सोमवार, श्रावण महीने का पहला सोमवार सोमवार की अष्टमी। तो दोस्तों, इस श्रावण के पवित्र महीने में जो भी अष्टमी पड़े, सोमवार की अष्टमी, बुधवार, कोई सी भी अष्टमी पड़े, अगर आपके घर में कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा ही नशा करता हो, चाहे गुटखा का, तम्बाकू का, शराब का, गांजा का, किसी भी प्रकार का नशा करता है तो आप किसी भी अष्टमी जो श्रावण के पवित्र महीने में पड़ेगी, जिस भी दिन की अष्टमी पड़ेगी, उस अष्टमी पे आपको ये उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव पंडित प्रदीप मिश्रा कल ही ये उपाय बताए हैं, पाँच पाँच वाला उपाय। तो आप दोस्तों ये वीडियो पूरी देखना तभी समझ में आएगा। आप बहुत ज़्यादा ही परेशान है, दवा करा के, इलाज करा के, किसी भी प्रकार से वो नशा नहीं छोड़ रहा है तो ये उपाय आप श्रावण के पवित्र महीने में करके देखिए। मात्र 21 दिन में गुरुजी ने बताया है कि वो नशा करना बंद कर देगा। जिस भी बहन के घर में बहन, ज़्यादातर बहनें ही परेशान होती हैं, जो लोग नशा करते हैं उनको क्या दिक्कत। तो जिस भी बहन, जो भी बहन हमारी परेशान है, ये उपाय अवश्य करें श्रावण के पवित्र महीने में और वीडियो खूब अच्छे से समझें और पूज्य गुरुदेव की कथा सुन के बहुत अच्छे से मैं समझाऊँगी। बस आप लोग वीडियो पूरी ध्यान से देखना। तो दोस्तों चलो वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। तो दोस्तों आपको करना क्या है कि इस श्रावण के पवित्र महीने में किसी भी अष्टमी के दिन आपको करना क्या है, पाँच पाँच वाला उपाय है, बहुत ही सरल उपाय है, आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। तो आपको सबसे पहले समा जिस भी वस्तु की ज़रूरत पड़ेगी वो है बेल बे, बेर बेर सॉरी बेर बेर आपको सभी को पता है, भोले बाबा को चढ़ता है बेर की पाँच पत्ती। बेर आपको पता ही होगा, पाँच पत्ती ले लेना है। उसके बाद आपको लेना है पाँच समी की पत्ती, समी की पत्ती ले लिए आप पाँच। अब बात करते हैं बेर बेर का पाँच बेल पत्र ले लेना है। उसके बाद लेने के बाद आपको लेना होगा दोस्तों, क्या ज़रूरत पड़ेगी, पीला चंदन और लाल चंदन, दो चंदन ले लेना है। दो चंदन लेने के बाद आपको लेना होगा दोस्तों, सबसे पहले आपको बेल, बेर में, बेर की जो आप पांच पत्ती ली हो, लिए हो, उस बेर की पत्ती पे आपको लाल चंदन लगा लेना, खूब अच्छे से लेपन कर लेना पांचों पत्तियों पे। उसके बाद आपके पास है पीला चंदन, पीला चंदन आपको लगाना है बे, बेल के पत्ती पे, बे, बेल पत्र पे जो तीन पत्तियां होती हैं, स्क्रीन पर देखते जाओ दोस्तों समझ में आएगा, स्क्रीन पर देखते जाओ, तीन पत्तियां होती हैं, उस पर पीला चंदन का खूब अच्छे से लेपन कर लेना है। और आपके पास बचता है समी पत्र, समी पत्र पे आपको कुछ भी नहीं लगाना, बिल्कुल सादा ही रखना है। हाँ, और ये तीन काम कर लिए आपको, अब पहुंच जाना है इन तीन चीज़ को लेके शिव मंदिर, भोले बाबा के मंदिर में। भोले बाबा के मंदिर में पहुंचने के बाद आपको जो भी जल चढ़ाना है, पूजा अर्चना करना है, कर लिए आपने। उसके बाद आप जो तीन चीज़ लेकर गए हो अपने पूजा की थाली में, उसमें सबसे पहले आपको भोले बाबा पे चढ़ाना होगा बेर। बेर पे जो आपने लाल चंदन लगा रखा है पाँच पत्तियों पे, सबसे पहले भोले बाबा पे समर्पित कर देना, श्री शिवाय नमस्तुभ्य का स्मरण करते हुए समर्पित कर दिए। अब आपको चढ़ाना होगा उसी बेर के ऊपर ही आपको बेल पत्री चढ़ाना, जिस पे आप पीला चंदन लगाएँ पाँच पत्तियों को उसी बेर की पत्ती पे ही ठीक ऊपर चढ़ा देना है। बे, वो बेलपत्री की डंडी का मुख तुम्हारी तरफ़ होना चाहिए, जिस तरफ़ तुम बैठे हो उस तरफ़ होना चाहिए। और आपके पास बचा है अभी समी पत्र, उसी समी पत्र पे, उसी बेलपत्र पे आपको समी पत्र चढ़ा देना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए आपको चढ़ा देना है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, चढ़ाने के बाद हाथ जोड़कर विनती करना है कि महादेव हमारे घर में, हमारे घर का ये सदस्य है, बहुत ज़्यादा शराब पीता है, गुटखा खाता है, नशा करता है, गांजा भाँग जिस भी प्रकार का वो नशा करता हो, भोले बाबा से विनती कर कर देना है, करके आप कर देना है और अपनी मनोकामना बोल देना है। उसके बाद विनती करने के बाद दोस्तों आपको जो तीन चीज़ आप चढ़ाए हो भोले बाबा पे, शिवलिंग पे तीन चीज़ चढ़ाए हो, अपने शिवलिंग पर चढ़ाए हो, उन तीन चीज़ को, उन ची, तीन चीज़ों को आपको अवधू, किन, कौन से भगवान का नाम लेना, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर उठा लेना है। उन तीन चीज़ों को, बेलपत्र, बेर, समी पत्र, तीनों चीज़ को जो पांच पांच चढ़ाए उठा लिए। उठाने के बाद दोस्तों आपको चले जाना है कहाँ पे, बेल वृक्ष के नीचे। बेल वृक्ष के नीचे जाने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, जो आपने बे तीन चीज़ लेकर गए हैं, बेलपत्र, शमी पत्र, बेल पत्र, वो वहीं पे चढ़ा देना एक एक करके। देने के बाद दोस्तों वो जो तीन चीज़ आप चढ़ाए हो, पांच बेलपत्र, पांच पांच शमी पत्र, पांच बेल बेर की पत्ती, उसी पर ठीक उन्हीं के ऊपर आपको जल का लोटा चढ़ा देना है। चढ़ाने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि जो व्यक्ति आपके घर में नशा करता है, हाथ जोड़ के आपको वहाँ पे विनती करना है कि महादेव हमारे घर में ये सदस्य बहुत नशा करता है, बहुत गुटखा खाता है, वो कामना करके आपको कामना कर देना है वहाँ पे। उसके बाद आपने जो बेल तीन चीज़ चढ़ाई है पाँच पाँच करके, उसमें से जो बेलपत्र है पाँचों आपको अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर उठा लेना है। वो जो बेल समी पत्र और बेल बेर की पत्ती है उसको छोड़ के बेल पत्र को पांचों आपको उठा लेना अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर, और आपको चले आना है अपने घर। घर पे आने के बाद दोस्तों जिस जो भी अपने घर में आप खाना बनाते हो, सब्जी है, दाल है, चाय है, कुछ भी है, कॉफ़ी है, जो भी बनाते हो, आपको इस श्रावण के महीने में 21 दिन के अंदर कैसे भी करके उस व्यक्ति को, जो व्यक्ति नशा करता है, उस व्यक्ति को खिला देना है। 21 दिन के अंदर इस श्रावण के महीने में ही दोस्तों आपको वो ख़त्म करना है बेलपत्री। और दो, दोस्तों इसी 21 दिन में ही वो गारंटी के साथ कह रहे हैं कि वो नशा छोड़ देगा। तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। वीडियो कैसी लगी आपको, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कर देना और एक महादेव का प्यारा सा नाम लिख देना कमेंट में। और अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। तो दोस्तों, इस श्रावण के पवित्र महीने में पूज्य गुरुदेव पंडित प्रदीप मिश्रा से आप जुड़ प्रदीप मिश्रा की कथाओं से आप लोग जुड़ जाइए और हर रोज़, हर श्रावण के महीने, इस श्रावण के महीने में हर रोज़ एक नया नया उपाय करिए। जो भी आपके घर में परेशानी है, दिक्कत है, उस कामना को करते हुए उपाय करिए और आपकी मनोकामना इसी श्रावण के पवित्र महीने में पूर्ण हो जाएगी। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आप लोग ये उपाय अवश्य करना।